देखिए फ्रेंड्स, ये जो प्रश्न पूछा गया है पिछले वर्ष छियासठवीं BPSC 2020 में पूछा गया प्रश्न है। 1831 में बुद्ध भगत के नेतृत्व में कोल विद्रोह किस क्षेत्र में हुआ था? Hello friends, welcome to the Success Kendra. Friends, आज की इस वीडियो में हम लोग 67th BPSC 2021 के लिए अड़तीसवीं BPSC से लेकर के छियासठवीं BPSC तक में आधुनिक भारत के इतिहास से संबंधित जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं उन सभी प्रश्नों को हम कवर करेंगे। फ्रेंड्स, घटना चक्र पूर्वावलोकन की जो नई पुस्तक आई हुई है 2022 की, इसमें अड़तीसवीं BPSC से लेकर के छियासठवीं BPSC तक में जितने भी आधुनिक भारत के इतिहास से प्रश्न दिए गए हैं, टोटल जो है तीन सौ सत्तावन प्रश्न दिए गए हैं। इनको हम लोग तीन वीडियो में कवर करेंगे। आज हमारा यह पहला वीडियो होगा और इसमें हम लोग टोटल 120 क्वेश्चन को कवर करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो रहेगा आपके एग्जाम के लिए। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी इसी तरह का कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड किया जाए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। वीडियो को प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स, आज के सेशन का पहला प्रश्न देखिए। पहला प्रश्न है कि पुर्तगाली उपनिवेश का प्रथम वायसराय भारत में कौन हुआ? देखिए फ्रेंड्स, इससे पहले हम लोगों ने तीन वीडियोज़ को कवर किया हुआ है। एक वीडियो में हम लोगों ने बिहार के इतिहास से संबंधित जितने भी प्रश्न अड़तीसवीं BPSC से लेकर के छियासठवीं BPSC तक में पूछे गए हैं उनको हमने एक ही वीडियो में कवर किया हुआ है। उसी प्रकार से हम लोगों ने प्राचीन भारत के इतिहास को एक ही वीडियो में कवर किया हुआ है और मध्यकालीन भारत के इतिहास को भी हमने एक ही वीडियो में कवर किया हुआ है। तीनों वीडियो का लिंक आपको आज के इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप एक बार जरूर देख लीजिएगा। तो फ्रेंड्स ध्यान दीजिएगा, देखिए भारत में प्रथम पुर्तगाली वायसराय के रूप में फ्रांसिस्को डी अल्मीडा का आगमन हुआ था। वह जो था 1505 ईस्वी में, ध्यान रखेंगे 1505 ईस्वी में भारत पहुंचा था और इसका जो कार्यकाल था ये 1505 से लेकर के 1509 तक रहा था। ठीक है, तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? अल्मीडा हो जाएगा, option number C. Next question देखिएगा, अगला प्रश्न है हमारा कि बंगाल की खाड़ी में समुद्री डकैती हेतु हुगली का उपयोग कौन करता था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स ये करते थे पुर्तगाली, option number C right answer हो जाएगा। पुर्तगालियों द्वारा हुगली को बंगाल की खाड़ी में समुद्री लूटपाट के लिए अड्डे के रूप में इस्तेमाल किया जाता था। फ्रेंड्स अगर आपको आंसर पता है तो आप आंसर कमेंट बॉक्स में भी दे करके बता सकते हैं। मैं वही आंसर बताऊंगा आपको जो BPSC के द्वारा आंसर बताया गया है। देखिए, निम्नलिखित अंग्रेजों में से किस जहांगीर ने खान की उपाधि से सम्मानित किया था? तो फ्रेंड्स आपको पता होगा कि हॉकिंस जो था ईस्ट इंडिया कंपनी का एक कर्मचारी तथा व्यापारी था। वह बादशाह जहांगीर के नाम इंग्लैंड के राजा जेम्स प्रथम का पत्र लेकर के सूरत पहुंचा था और वह आगरा में मुगल सम्राट जहांगीर से उसने भेंट की थी। और जहांगीर ने हॉकिंस को 400 का मनसब, ठीक है यहाँ मैं लिख देता हूँ 400 का मनसब तथा फिरंगी खां अथवा इंग्लिश खां की उपाधि दी थी। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हॉकिंस। फ्रेंड्स यहाँ मैं पूरी डिटेल में आपको बताऊंगा, जितने भी आपके डाउट्स हैं इस वीडियो के माध्यम से मैं क्लियर करने का प्रयास करूंगा।
चौथा प्रश्न देखिए कि भारत में 1612 ईस्वी में अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ स्थापित की थी? तो देखिए राइट आंसर जो है इसका हो जाएगा, क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा, सूरत में। ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखेंगे सूरत में। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर फाइव कि डच ईस्ट इंडिया कंपनी ने किस वर्ष अपनी फैक्ट्री पटना में स्थापित की थी? तो राइट आंसर जो है इसका क्या हो जाएगा? 1632 हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 1632 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा, अगला प्रश्न हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स के निम्नलिखित में से सर्वप्रथम कर्नाटक युद्ध का कौन सा तत्कालिक कारण था? देखिए फ्रेंड्स, कर्नाटक का प्रथम युद्ध जो था ये ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार युद्ध जो कि 1740 में आरंभ हुआ था उसी का मात्र एक विस्तार था। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद देखिए अगर बात करते हैं तो अंग्रेज कैप्टन बर्नेट, यहाँ मैं लिख देता हूँ अंग्रेज कैप्टन बर्नेट के नेतृत्व में जो है अंग्रेजी सेना द्वारा कुछ फ्रांसीसी जहाज़ों पर अधिकार कर लिया गया। यही जो रहा था तत्कालिक युद्ध का कारण रहा था। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, अंग्रेजों द्वारा फ्रांसीसी जहाज़ों का अधिग्रहण। ठीक है, ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट है, ऑप्शन नंबर डी ही इसका करेक्ट आंसर होगा। बहुत लोग कहेंगे कि इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑस्ट्रिया की राजगद्दी की जंग, ये नहीं होगा, तात्कालिक कारण जो था ये ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा। क्लियर है फ्रेंड्स? और ध्यान रखेंगे ये जो युद्ध था ये किस संधि के तहत समाप्त हुआ था, तो पूछा जाता है ए ला सापल की संधि। यहाँ मैं लिख देता हूँ ए ला सापल की संधि के तहत जो है यह युद्ध समाप्त हुआ था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 1760 का प्रसिद्ध वांडीवास का युद्ध अंग्रेजों द्वारा किसके खिलाफ लड़ा गया था? तो फ्रेंड्स ये हुआ था युद्ध वांडीवास का जो है, ध्यान रखेंगे 1760 में अंग्रेज और फ्रांसीसी के मध्य। Option number A right answer हो जाएगा। और देखिए ये इस युद्ध में जो है फ्रांसीसी पराजित हुए थे। अंग्रेजी सेना का नेतृत्व सर आयरकुट ने किया था, जबकि फ्रांसीसी सेना का नेतृत्व काउंट डी लाली ने किया था। ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर एट देखिएगा। और फ्रेंड्स प्लीज़ आपसे एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और जब सेशन यह समाप्त होगा तो इस वीडियो को किसी भी ग्रुप में है आप जहां कहीं भी इसको शेयर भी कर देंगे। देखिए निम्नलिखित में से किस अंग्रेज अधिकारी ने पुर्तगालियों को स्वाली के स्थान पर हराया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Thomas Best. Option number B इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा थॉमस बेस्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि उस क्षेत्र की पहचान करें जहां से यूरोप वासियों को सर्वोत्तम सोरा और अफीम प्राप्त होता था। तो फ्रेंड्स ये कहाँ से प्राप्त होता था? तो यूरोप वासियों को सर्वोत्तम सोरा और अफीम जो है बिहार से प्राप्त होता था। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन देखिएगा कि अंग्रेजी शासनकाल में भारत का कौन सा क्षेत्र अफीम उत्पादन हेतु प्रसिद्ध था? तो अफीम उत्पादन हेतु प्रसिद्ध था बिहार। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि इलाहाबाद की संधि के बाद रॉबर्ट क्लाइव ने मुर्शिदाबाद का उपदीवान किससे बनाया था? तो फ्रेंड्स ध्यान दीजिएगा, देखिए इलाहाबाद की संधि के अनुसार भगोड़े शाह आलम को अंग्रेजी संरक्षण में ले लिया गया तथा उसे इलाहाबाद में रखा गया था।
शाह आलम ने अपने फरमान द्वारा कंपनी को बंगाल, बिहार, उड़ीसा की दीवानी अस्थायी रूप से दे दी, जिसके बदले कंपनी सम्राट को 26 लाख रुपया देती थी। और फ्रेंड्स, कंपनी ने दीवानी कार्य के लिए दो उपदीवान मुर्शिदाबाद के लिए मोहम्मद रजा खां तथा बिहार के लिए राजा सीताब राय की नियुक्ति की। तो प्रश्न में पूछा गया मुर्शिदाबाद का उपदीवान तो मोहम्मद रजा खां हो जाएगा, वहीं बिहार पूछा जाता तो सीताब राय हो जाता। उसके बाद देखिए कि सम्राट शाह आलम द्वितीय ने ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, बिहार तथा उड़ीसा की दीवानी प्रदान की। तो फ्रेंड्स ये प्रदान किया था 12 अगस्त 1765 को। Option number A right answer इसका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर के बारे में कहा जाता है कि उसके साम्राज्य की सीमा थी। देखिए ये प्रश्न जो है फ्रेंड्स ये विवादित प्रश्न है। बिहार लोक सेवा आयोग ने इस प्रश्न को निरस्त कर दिया है। बहादुर शाह जफर के बारे में नहीं बल्कि मुगल शासक शाह आलम द्वितीय के बारे में फारसी भाषा में यह कहावत प्रसिद्ध थी कि सल्तनत ए शाह आलम अज दिल्ली तापालम, अर्थात शाह आलम के काल में मुगल साम्राज्य सिकुड़ते सिमटते दिल्ली के लाल किले के पालम गांव तक रह गया था। तो राइट आंसर इसमें से ऑप्शन नंबर इसका ई हो जाएगा। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि रंजीत सिंह ने सुप्रसिद्ध कोहिनूर हीरा प्राप्त किया था। तो फ्रेंड्स देखिए ये प्राप्त किससे किया था, तो यहाँ पर ध्यान देंगे। देखिए 1800 ईस्वी में, 1800 ईस्वी में अहमद शाह अब्दाली का जो पौत्र था शाह शुजा काबुल की गद्दी पर बैठता है, परंतु उसका भाई शाह महमूद ने शक्तिशाली बरकजई सरदारों फतेह खान और दोस्त मोहम्मद की सहायता से उसे 1809 में विस्थापित कर दिया तथा स्वयं कश्मीर तथा पेशावर पर अधिकार कर लिया। इसी अवसर पर शाह शुजा ने काबुल का राज्य प्राप्त करने के लिए रंजीत सिंह से सहायता मांगी और उन्हें कोह-ए-नूर यानी कि कोहिनूर हीरा भेंट किया था। तो राइट आंसर इसका शाह शुजा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा, टीपू सुल्तान ने अपनी राजधानी बनाई थी। तो टीपू सुल्तान ने अपनी राजधानी कहाँ बनाई थी? तो फ्रेंड्स ये बनाया था श्रीरंगपट्टनम में। Option number A right answer इसका हो जाएगा। सोलह सोलह नंबर प्रश्न है कि अंग्रेजों ने श्रीरंगपट्टनम की संधि किसके साथ की थी? तो फ्रेंड्स ध्यान दीजिएगा, देखिए फ्रेंड्स तीसरे आंग्ल मैसूर युद्ध जो कि 1790 से लेकर के सत्रह सौ बानवे तक चला था, इसका जो समाप्ति हुआ था ये श्रीरंगपट्टनम की संधि के द्वारा हुआ था। श्रीरंगपट्टनम की संधि जो है ये सत्रह सौ बानवे में हुई थी, ये भी आप ध्यान रखेंगे। इस संधि में अंग्रेजों की ओर से कॉर्नवालिस, लॉर्ड कॉर्नवालिस तथा मैसूर से टीपू सुल्तान शामिल था। इसका अनुसार जो है, इस संधि के अनुसार टीपू को अपने देश का लगभग जो है एक बटा दो भाग यानी कि आधा भाग अंग्रेजों को और उनके साथियों को देना पड़ा। साथ ही युद्ध के हर्जाने के रूप में टीपू को तीन करोड़ रुपये अंग्रेजों को देना था। तो देखिए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, टीपू सुल्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि ठगों का उन्मूलन किसके नेतृत्व में हुआ था? ठगों का उन्मूलन जो है ये किसके नेतृत्व में हुआ था? तो राइट आंसर हो जाएगा कैप्टन सलीमन के नेतृत्व में। देखिए फ्रेंड्स लॉर्ड विलियम बेंटिक ने कैप्टन सलीमन को ठगों के विरुद्ध कार्रवाई करने के लिए नियुक्त किया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा, अगला प्रश्न है कि बंगाल में द्विशासन प्रणाली किसके द्वारा लागू की गई थी? तो बंगाल में पूछा गया है, बंगाल में लागू की गई थी रॉबर्ट क्लाइव के द्वारा। Option number C right answer इसका हो जाएगा। द्वैध शासन की शुरुआत बंगाल में रॉबर्ट क्लाइव के समय में 1765 ईस्वी में हुई थी। वारन हेस्टिंग्स के कार्यकाल में 1772 में कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स ने दोहरी शासन प्रणाली को समाप्त करने का निर्णय लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि द्वैध शासन का जनक किसे माना जाता है। देखिए अभी मिला था आपको कि बंगाल में, जब बंगाल में पूछा जाए तब रॉबर्ट क्लाइव होगा। यहाँ सिर्फ पूछा गया कि द्वैध शासन का जनक, तो द्वैध शासन का जनक जो है ये माना जाता था लियोनल कार्टियस को, sir Lionel Cartier. Option number D correct answer हो जाएगा। उसके बाद अगला प्रश्न देखिएगा, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है कि भारत में प्रथम रेलवे लाइन किस ब्रिटिश गवर्नर के समय बिछाई गई थी? तो फ्रेंड्स ये बिछाई गई थी लॉर्ड डलहौजी के समय में। लॉर्ड डलहौजी करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रथम रेलवे लाइन अठारह सौ तिरपन ईस्वी में आपको याद होगा बम्बई से ठाणे के बीच जो है डलहौजी के समय में बिछाई गई थी। दूसरे रेलवे लाइन अठारह सौ चौवन में कोलकाता से ले लेकर के रानीगंज के बीच बिछाई गई थी, कोलकाता से रानीगंज। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि मुंगेर का बरहिया ताल विरोध का उद्देश्य क्या था? तो मुंगेर का जो बरहिया ताल था इसका उद्देश्य क्या था? तो देखिए मुंगेर के बरहिया ताल विरोध का उद्देश्य बकास्त भूमि की वापसी की मांग था। यह आंदोलन वर्ष 1935 में कार्यानंद शर्मा के नेतृत्व में चलाया गया था। 1935 में कार्यानंद शर्मा के नेतृत्व में चलाया गया था। राइट आंसर बकास्त भूमि की वापसी की मांग। उसके बाद 22 नंबर देखिएगा कि अठारह में भारत का गवर्नर जनरल कौन था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए अठारह के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग था। लॉर्ड कैनिंग ने कंपनी द्वारा नियुक्त अंतिम लॉर्ड कैनिंग जो था यह भारत में कंपनी द्वारा नियुक्त अंतिम गवर्नर जनरल तथा ब्रिटिश सरकार के अधीन जो है नियुक्त भारत का पहला वायसराय था। तो ये भी आप ध्यान रखेंगे, राइट आंसर हो जाएगा लॉर्ड कैनिंग। उसके बाद 23 नंबर देखिएगा, 23 नंबर है कि अंग्रेजी भारतीय सेना में चर्बी वाले कारतूस से चलने वाले एनफील्ड राइफल कब शामिल की गई थी? तो इस राइफल को जो है अठारह सौ छप्पन के आखिरी में जो है इसे शामिल किया गया था। तो करेक्ट आंसर इसका दिसंबर अठारह सौ छप्पन बिल्कुल करेक्ट आंसर है। जिनको डाउट है वो लोग एक बार बुक में चेक कर लेंगे, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व जो है बिहार में किसने किया था? तो बिहार में किया था किसने? कुंवर सिंह ने। देखिए लगातार कुंवर सिंह से संबंधित प्रश्न पूछे गए हैं। देखिए बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो बाबू कुंवर सिंह हो जाएगा, ऑप्शन नंबर इसका सी राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए जगदीशपुर के किस व्यक्ति ने अठारह सौ सत्तावन के विप्लव में क्रांतिकारियों का नेतृत्व किया था? तो ये कुंवर सिंह, करेक्ट आंसर 26 का हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि कुंवर सिंह राजा थे, तो कुंवर सिंह जो थे ये जगदीशपुर के राजा थे, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। कुंवर सिंह अंग्रेजों के खिलाफ अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में किस जगह शामिल हुए थे? तो फ्रेंड्स ये शामिल कहाँ पर हुए थे? आरा में।
उसके बाद देखिए इनमें से किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में सक्रिय भाग लिया था? तो देखिए सक्रिय भाग जो है इसमें से किसने लिया था? तो नाना साहब कानपुर से, ये तो बिल्कुल सही है, आपको याद भी होगा। बेगम हजरत महल लखनऊ से, मौलवी अहमदुल्ला फैजाबाद से, और यहाँ पर दिया गया है बेगम जीनत महल दिल्ली। तो देखिए फ्रेंड्स, बेगम जीनत महल जो थी ये बहादुर शाह जफर जो थे उन्हीं की पत्नी थी और ये अप्रत्यक्ष रूप से इस विद्रोह में इन्होंने भाग लिया था। तो राइट आंसर इसका जो है ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा। वैसे भी नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि पटना के अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम के नेता कौन थे? तो देखिए पटना के जो थे ये पीर अली थे। कौन थे? पीर अली थे। तो राइट आंसर इसका जो है क्या हो जाएगा इसमें से, देखिए पीर अली का नाम नहीं दिया गया है, ठीक है। तो इसमें सो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? तो कुंवर सिंह यहाँ पर दिया गया है, तो कुंवर सिंह करेक्ट आंसर हो जाएगा। हालांकि आजकल ई ऑप्शन जब मिलेगा तो आप जो है ई ऑप्शन लगा सकते हैं, लेकिन यहाँ कुंवर सिंह का नाम दिया गया है तो लेकिन ध्यान रखना है आपको कि पटना के अठारह सौ सत्तावन में जो है स्वतंत्रता संग्राम के नेता कौन थे? पीर अली थे, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का बिहार में 15 जुलाई अठारह सौ सत्तावन से 20 जनवरी अठारह सौ अंठावन तक जो केंद्र था वो कहाँ था? तो फ्रेंड्स ये केंद्र जो रहा था ये रहा था जगदीशपुर में, ठीक है। Option number D right answer इसका हो जाएगा। जगदीशपुर के राजा कौन थे? तो ये कुंवर सिंह थे। नेक्स्ट देखिए कुंवर सिंह ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किस प्रांत से किया था? तो बिहार से किया था। देखिए लगातार ये प्रश्न पूछा गया है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व बिहार में किसने किया था? तो कुंवर सिंह ने किया था। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? तो कुंवर सिंह ने किया था। देखिए कितना बार किस तरह से प्रश्न को इसी तरह से घुमा फिरा के लगातार कई बार पूछा गया है। देखिए निम्नलिखित में से कौन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन था? तो सबसे कट्टर दुश्मन जो था ये कौन थे? तो मोहम्मद, इसमें से मौलवी अहमदुल्ला थे, ठीक है friends. Right answer option number A हो जाएगा, मौलवी अहमदुल्ला शाह। क्लियर। फैजाबाद से जो है इन्होंने नेतृत्व किया था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किस उर्दू कवि ने देखा था? ये उर्दू कवि कौन थे? मिर्जा गालिब थे। Option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि निम्न में से कौन सा ईस्ट इंडिया कंपनी के सिपाहियों को विद्रोही बनाने का कारण नहीं था? तो बताइए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? तो राइट आंसर जो है इसका हो जाएगा अधिकारियों की अक्षमता, ठीक है। अधिकारी को, अधिकारियों की अक्षमता जो थी ये ईस्ट इंडिया कंपनी में सिपाहियों को विद्रोही बनाने का कारण नहीं थी। बाकी जो दिया गया है आप जान सकते हैं, आपने पढ़ा भी होगा बुक में, ये बिल्कुल जो है ये कारण थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि निम्नलिखित वर्गों में से किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भाग नहीं लिया था? तो फ्रेंड्स भाग नहीं लिया था साहूकार ने और जमींदार ने। तो दो और चार जो होगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए दो और चार ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है। उसके बाद देखिए चालीस नंबर की निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। इसमें से आपसे पूछा गया है कि कौन सा कथन जो है सही है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर ए नंबर में पढ़िएगा कि अठारह सौ सत्तावन में दरभंगा, डुमराव और हटवा के महाराजाओं और उनकी साथी जमींदारों ने आदमी तथा पैसे से अंग्रेजों की मदद की थी। ये जो दिया गया है ये कथन सही दिया गया है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए ही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाकी मैं आपको दिखा देता हूँ option number B, option number C और फिर ऑप्शन नंबर डी भी यहाँ है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा फ्रेंड्स इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से बिहार का कौन सा भाग अप्रभावित रहा था। अप्रभावित जो है कौन सा भाग रहा था? तो देखिए अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान बिहार में आरा, दानापुर, पटना, मुजफ्फरपुर तथा शाहबाद जो था ये विद्रोह का केंद्र था। तो मुंगेर इसमें से नहीं था, मुंगेर इसका आंसर हो जाएगा केवल पाँच, ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह लखनऊ में किसके नेतृत्व में आगे बढ़ा था? तो लखनऊ में किसके नेतृत्व में? तो राइट आंसर हो जाएगा हजरत महल के, बेगम हजरत महल, बेगम ऑफ अवध, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। अगला प्रश्न है कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह मुख्यतः किस कारण से असफल रहा था? तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? केंद्रीय सामान्य योजना और केंद्रीय संगठन की कमी के कारण जो है ये असफल रह गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, कथन दिया गया है और यहाँ पर कारण दिया गया है, ठीक है फ्रेंड्स। तो कथन को पढ़िएगा और यहाँ से आपको आंसर दिखाऊंगा मैं, ऑप्शन चुन करके आंसर बताना है। देखिए अठारह सौ सत्तावन में प्रथम स्वतंत्रता संग्राम ब्रिटिश सरकार से स्वतंत्रता प्राप्त करने में असफल रहा। उसके बाद देखिए कारण बताया गया है कि बहादुर शाह जफर के नेतृत्व को जन सहयोग नहीं मिला था और अधिकांश महत्वपूर्ण रियासतों के शासक उनका साथ देने में कतरा गए थे। तो बताइए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? तो देखिए फ्रेंड्स दोनों जो कथन दिया गया है, कथन और कारण जो है दोनों जो है ये जो है बिल्कुल सही है, और ये जो कारण है ना वो कथन का सही स्पष्टीकरण भी कर रहा है, क्योंकि इसमें से लोगों का सहयोग नहीं था और बहुत लोग जो है, बहुत जो रियासत के शासक थे उन्होंने साथ देने से इनकार भी कर दिया था। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। उसके बाद अगला प्रश्न देखिएगा कि महारानी विक्टोरिया ने भारतीय प्रशासन को ब्रिटिश ताज के नियंत्रण में लाने की घोषणा कब की थी? तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? देखिए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दमन के पश्चात एक नवंबर अठारह सौ अंठावन को महारानी विक्टोरिया ने भारतीय प्रशासन को ब्रिटिश ताज के नियंत्रण में लेने की घोषणा की। इस घोषणा के बाद भारत में कंपनी के शासन को समाप्त कर दिया गया और भारत को सीधे ब्रिटिश क्राउन के अधीन कर दिया गया। एक भारत मंत्री या सचिव कह लीजिए तथा पंद्रह सदस्य वाली इंडियन काउंसिल की स्थापना की गई। तत्कालिक जो गवर्नर जनरल था लॉर्ड कैनिंग, उसको भारत का प्रथम वायसराय बना दिया गया था, ठीक है। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा एक नवंबर अठारह सौ अंठावन। फ्रेंड्स जहां एक्सप्लेनेशन की आवश्यकता होगी वहां मैं आपको एक्सप्लेन करके बता दूंगा, ठीक है। देखिए अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद ब्रिटिश सरकार ने सिपाहियों का, सिपाहियों का इन प्रांतों से चयन किया था। तो फ्रेंड्स इन्होंने चयन जो किया था ये किया था गोरखा, सिख और पंजाबी उत्तर प्रांत से। तो right answer option number C हो जाएगा।
47 नंबर देखिएगा कि निम्नलिखित में से किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को एक षड्यंत्र की संज्ञा दी थी? तो षड्यंत्र की संज्ञा इसमें से किसने दिया था? तो sir James Outram and W Taylor ने दिया था। Option number A right answer इसका हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 48 नंबर कि निम्नलिखित में से कौन सा आयोग अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दमन के बाद भारतीय फौज के नव संगठन से संबंधित था? तो ये क्या कौन था फ्रेंड्स? ये था पील आयोग या फिर पील कमीशन, जो भी कह लीजिए। देखिए अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दमन के बाद ब्रिटिश सरकार ने भारतीय फौज में नवगठन के लिए पील आयोग का गठन किया, जिसने सेना के रेजिमेंटों को जाति, समुदाय और धर्म के आधार पर विभाजित किया। यूरोपीय सैनिकों की संख्या जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से पूर्व पैंतालीस हज़ार थी, अब उनको पैंसठ हज़ार कर दिया गया तथा भारतीय सैनिकों की जो संख्या दो लाख अड़तीस हज़ार थी उसको घटा करके एक लाख चालीस हज़ार कर दिया गया। ठीक है, और देखिए फ्रेंड्स, बंगाल में यूरोपीय सैनिकों का भारतीय सैनिकों से एक अनुपात दो का अनुपात रखा गया, जबकि मद्रास तथा मुंबई में यह अनुपात जो रहा था एक अनुपात तीन रहा था। ठीक है, चलिए तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, पील कमीशन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नील विद्रोह किसके बारे में था? नील विद्रोह जो था यह रैयत नील की खेती नहीं करना चाह रहे थे, पर उनसे एक अमान्य मूल्य पर जबरदस्ती जो है खेती कराई जा रही थी। तो राइट आंसर जो है इसका ऑप्शन नंबर इसमें से क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, और देखिए इस पर जो है दीनबंधु मित्र की एक पुस्तक भी है, नील दर्पण नाटक। ठीक है, नील दर्पण नाटक जो है दीनबंधु मित्र ने इसी पर लिखा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कृषक, नील कृषकों की दुर्दशा पर लिखी गई पुस्तक नील दर्पण के लेखक कौन है? तो अभी मैंने आपको बता दिया Deenbandhu Mitra, option number B सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए, वह प्रथा जिसके तहत किसान स्वयं भूमि का मालिक होता है और साहूकार को भू राजस्व के भुगतान के लिए जिम्मेदार मानता, माना जाता है। तो सही आंसर इसका क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा रैयतवाड़ी प्रथा, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा। अगला प्रश्न है कि पागल पंथ की स्थापना किसने की थी? पागल पंथ की स्थापना, तो देखिए फ्रेंड्स, पागल पंथ एक अर्ध धार्मिक संप्रदाय था जिसे उत्तरी बंगाल में करम शाह ने चलाया था। करम शाह का पुत्र तथा उसका उत्तराधिकारी जो था टीपू था। टीपू धार्मिक तथा राजनैतिक उद्देश्यों से प्रेरित था और उसने जमींदारों के द्वारा मुजारों, जिनको कि टीनेंट्स कहा जाता था, यहाँ मैं लिख देता हूँ, ठीक है, टीनेंट्स कहा जाता था, मुजारों पर किए गए अत्याचारों के विरुद्ध आंदोलन किया। 1825 ईस्वी में टीपू ने शेरपुर पर अधिकार कर लिया तथा राजा बन बैठा। वह इतना शक्तिशाली हो गया था कि स्वतंत्र सत्ता का प्रयोग करने लगा और अपना प्रशासन चलाने के लिए उसने एक न्यायाधीश, एक मजिस्ट्रेट और एक कलेक्टर की नियुक्ति भी कर लिया था। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, करम शाह। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि फराजी कौन थे? फराजी कौन थे? तो फराजी लोग बंगाल के फरीदपुर के हाजी शरीयतुल्ला द्वारा चलाए गए संप्रदाय के अनुयायी थे। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि फैराजी आंदोलन की शुरुआत किसने की थी? तो फ्रेंड्स इसकी शुरुआत हाजी शरीयतुल्लाह ने किया था, option number A right answer हो जाएगा। उसके बाद देखिए कुका आंदोलन को किसने संगठित किया था? यहाँ संगठित पूछा गया है। देखिए कुका आंदोलन जो था फ्रेंड्स इसको संगठित किसने किया था? तो देखिए पश्चिम पंजाब में कुका आंदोलन की शुरुआत जो है ये 1840 ईस्वी में भगत जवाहर मल के द्वारा की गई थी, जिन्हें मुख्यतः सियान साहब के नाम से पुकारा जाता था। गुरु राम सिंह ने कुका आंदोलन को संगठित किया तथा इस संगठन को जुझारू बनाया था। किसने? तो राइट आंसर इस ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा गुरु राम सिंह। ठीक है, अठारह सौ ये चालीस लिखा हुआ है। चलिए उसके बाद देखिए 1875 के दक्कन के दंगे का तत्कालिक कारण क्या था? तो फ्रेंड्स देखिए इसका जो तत्कालिक कारण था वो महाजनों के द्वारा ऊंची ब्याज पर था। ठीक है, महाजनों के द्वारा ऊंची ब्याज पर। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिएगा कि महाराष्ट्र में रामोसी कृषक जत्था किसने स्थापित की थी, बताइए। तो देखिए फ्रेंड्स इसको स्थापित किया था वासुदेव बलवंत फड़के ने। Option number C right answer इसका हो जाएगा। प्रारंभिक क्रांतिकारियों में वासुदेव बलवंत फड़के ने जो थे मुंबई प्रेसिडेंसी में रामोसी जनजाति के लोगों को संगठित करके प्रशिक्षित लड़ाकू बल में परिवर्तित किया। इन्हें काला पानी की भी सजा हुई थी। 1833 ईस्वी में आमरण अनशन से इनकी मृत्यु हो गई थी, ध्यान रखेंगे। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रामोसी विद्रोह सही रूप से किस भौगोलिक इलाके में हुआ था? तो फ्रेंड्स ये पश्चिमी घाट में जो है रहने वाले रामोसी जाति के लोगों ने 1822 में अपने नेता सरदार चितर सिंह के नेतृत्व में रामोसी विद्रोह किया था। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी पश्चिमी घाट हो जाएगा। उसके बाद उनसठ नंबर क्वेश्चन देखिए कि वधेरा विद्रोह जो है कहाँ हुआ था? बघेरा विद्रोह ये कहाँ हुआ था? तो ये बड़ौदा में हुआ था। देखिए बघेरा विद्रोह जो है 1818 में, यहाँ मैं लिख देता हूँ, ध्यान रखिएगा, 1818 में अंग्रेज सरकार के विरुद्ध किया गया बघेरा विद्रोह बड़ौदा में हुआ था। बड़ौदा के जो गायकवाड़ थे उन्होंने अंग्रेजी सेना की सहायता से बघेरों से अधिक कर एकत्र करने का प्रयत्न किया, जिसके परिणाम स्वरूप बघेरा सरदारों ने विद्रोह कर दिया। तो ध्यान रखेंगे ये विद्रोह जो है बड़ौदा में हुआ था, ठीक है, 1818 ईस्वी में। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि मानव बलि प्रथा का निषेध करने के कारण अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह करने वाली जनजाति कौन सी थी? तो ये खोंड जनजाति थी, आप कई बार पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा। अगला प्रश्न हमारा कि छोटा नागपुर जनजाति विद्रोह कब हुआ था? छोटा नागपुर जनजाति विद्रोह जो है ये कब हुआ था? तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा 1820 में। उसके बाद देखिए 1855 ईस्वी में संथालों ने किस अंग्रेज कमांडर को हराया था, बताइए। तो 1855 ईस्वी में संथालों ने भागलपुर क्षेत्र के भोगनाडीह तालुके, ठीक है, भोगनाडीह यहाँ मैं लिख देता हूँ, भोगनाडीह तालुके, ठीक है, ध्यान रखेंगे, भोगनाडीह तालुके में विद्रोह कर दिया और इन्होंने एक साथ पुलिस और जो डीकू थे उन पर आक्रमण किए, ठीक है, जिसका नेतृत्व सिद्धो, कानो, चांद और भैरव कर रहे थे। संथाल विद्रोह को दबाने के लिए मेजर बारो के नेतृत्व में एक सेना भेजी गई थी, जिसे जो है संत-, संथालों ने हरा दिया था। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? मेजर बारो हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि मुंडाओं ने विद्रोह खड़ा किया था। तो मुंडाओं ने जो है विद्रोह किया था फ्रेंड्स, ये अठारह सौ निन्यानवे उन्नीस सौ में। देखिए ऑप्शन में कहीं भी नहीं दिया गया है, तो अब तो आपको ऑप्शन नंबर बी अवेलेबल है, आप, ऑप्शन नंबर ई पर आप टिक लगा सकते हैं, अन्यथा देखिए इसमें से कोई भी करेक्ट आंसर नहीं है। अठारह सौ निन्यानवे उन्नीस सौ में जो है ये मुंडा विद्रोह हुआ था, ठीक है। और फ्रेंड्स देखिएगा कि अठारह सौ पंचानवे में यहाँ पूछा जाता है तो ध्यान रखेंगे अठारह सौ पंचानवे में बिरसा मुंडा ने अपने आप को भगवान का दूत घोषित किया था, ठीक है, याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उलगुलान विद्रोह किससे जुड़ा था? तो उलगुलान विद्रोह जो था यह जुड़ा किससे था? या मुंडा विद्रोह, तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? बिरसा मुंडा से, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, बिरसा मुंडा का कार्यक्षेत्र कौन सा था? तो इनका कार्यक्षेत्र पूछा गया है, तो कार्यक्षेत्र जो था इनका रांची था, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। बिरसा मुंडा का कार्यक्षेत्र रांची से लेकर के भागलपुर तक था। बिरसा मुंडा का जो मुख्य उद्देश्य था जनजातियों में समाज सुधार करना और उन्हें जो है ब्रिटिश सत्ता से दूर रखना था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि अठारह सौ निन्यानवे उन्नीस सौ ईस्वी की मुंडा क्रांति का नेतृत्व कौन था? देखिए अठारह सौ निन्यानवे उन्नीस सौ, तो ये जो था कौन था? बिरसा मुंडा थे, option number C right answer हो जाएगा। बिरसा मुंडा किसके पक्ष में थे? तो बिरसा मुंडा जो थे ये किसी के पक्ष में नहीं थे, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 1831 में बुधो भगत के नेतृत्व में कोल विद्रोह किस क्षेत्र में हुआ था? तो बुधो भगत के नेतृत्व में जो था ये कोल विद्रोह हुआ था सिंहभूम में, ठीक है फ्रेंड्स, सिंहभूम में हुआ था। छोटा नागपुर का क्षेत्र है सिंहभूम, पलामू, हजारीबाग, इन सब में हुआ था, ठीक है। तो राइट आंसर इसका जो है ऑप्शन नंबर यहाँ बी हो जाएगा। उसके बाद देखिए हौज विद्रोह हुआ था, तो हौज विद्रोह ये हुआ था कब? 1820-21 के दौरान हौज विद्रोह हुआ था, जिसका केंद्र संथाल परगना था। 1820-21 option number C. Next question देखिएगा क्वेश्चन नंबर 70, किस स्थान पर आदिवासियों ने अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह किया था? तो फ्रेंड्स ये कहाँ पर किया था? तो देखिए बिहार में तो किया ही किया था, साथ ही साथ जो है फ्रेंड्स ध्यान रखेंगे सिंध के जनजातियों ने भी लगातार अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह किया था, तो बिहार भी और सिंध भी हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए इनमें से किसने अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी के कंट्रोल के खिलाफ बगावत नहीं की थी? तो बगावत किसने नहीं किया था? तो हैदराबाद के निज़ाम नहीं किए थे, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए अफगानिस्तान के प्रति आक्रामक नीति किस वायसराय ने अपनाई थी? तो फ्रेंड्स ये किसने अपनाया था? लॉर्ड लिटन ने अपनाया था, ठीक है, लॉर्ड लिटन ने अपनाया था, ध्यान रखेंगे, option number B right answer हो जाएगा। उसके बाद देखिए 1878 का वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट किसने रद्द किया था? देखिए 1878 में वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट को लागू किसने किया था? तो लॉर्ड लिटन ने लागू किया था। और इसको जो है रद्द किसने किया था, इसको समाप्त किसने किया था, निरस्त किसने किया था? तो अठारह सौ बयासी ईस्वी में लॉर्ड रिपन ने किया था। ठीक है, ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। और ये जो वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट था, इसका अधीन सोम प्रकाश, भारत मिहिर, ढाका प्रकाश, सहचर तथा अनेक समाचार पत्रों के विरुद्ध मामले दर्ज किए गए थे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि अस्थायी बंदोबस्त किसके साथ किया गया। अस्थायी बंदोबस्त जो है ये किया गया था जमींदारों के साथ। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। ठीक है, सत्रह सौ तिरानवे में लॉर्ड कॉर्नवालिस ने भू राजस्व की अस्थायी बंदोबस्त प्रणाली को प्रारंभ किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। और इसमें क्या होता था फ्रेंड्स कि भूमि के लगान का दस बटा ग्यारह भाग कंपनी को देना होता था तथा एक बटा ग्यारह भाग अपनी सेवाओं के लिए अपने पास रखना होता था। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि बिहार में परमानेंट सेटलमेंट लागू करने का कारण क्या था। तो फ्रेंड्स इसका कारण था भू राजस्व का राजस्व निर्णय करना। ठीक है, लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय भू राजस्व व्यवस्था आरंभ में 10 वर्षीय व्यवस्था के रूप में सत्रह सौ नब्बे ईस्वी में लागू की गई थी, जो 22 मार्च सत्रह सौ तिरानवे को परमानेंट सेटलमेंट यानी कि अस्थायी बंदोबस्त के रूप में स्थापित हुई थी। क्लियर, अभी हम लोगों ने इसके बारे में चर्चा किया है। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। खाली स्थान दिया गया है, मैं बिहार और बंगाल में भूमि कर, भूमि पर किराएदारों के अधिकारों को बंगाल किराएदारी अधिनियम द्वारा दिया गया था। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर, इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा अठारह सौ पिचासी। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। अगला प्रश्न है हमारा कि सत्यार्थ प्रकाश की रचना, तो सत्यार्थ प्रकाश की रचना जो है ये पुस्तक किसकी है? तो ये स्वामी दयानंद सरस्वती की है। Option number D right answer हो जाएगा। स्वामी दयानंद सरस्वती ने जो है 1875 में बम्बई में आर्य समाज की स्थापना इन्होंने किया था। अमृत बाजार पत्रिका की स्थापना किसने की थी? देखिए यहाँ पर चारों ऑप्शन दिख रहे हैं। अमृत बाजार पत्रिका की स्थापना जो है ये शिशिर कुमार घोष ने अठारह सौ अड़सठ में कोलकाता में किया था। ठीक है फ्रेंड्स, प्रारंभ में यह बंगाली भाषा में प्रकाशित होती थी, लेकिन अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी में देसी भाषा प्रेस अधिनियम से बचने के लिए रातों रात अंग्रेजी भाषा में रूपांतरित हो गई थी। अमृत बाजार पत्रिका अठारह सौ अड़सठ कलकत्ता से जो है किसने, शिशिर कुमार घोष ने जो है इस पत्रिका का प्रकाशन किया था, स्थापना किया था। तो राइट आंसर शिशिर कुमार घोष हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। निम्न अखबारों में से कौन सा मुख्यतया जो था उदारवादियों की नीतियों का प्रचारक था? तो फ्रेंड्स ये जो अखबार था इसमें से कौन था? तो ये लीडर था। Option number B right answer हो जाएगा। ध्यान देंगे, ये जो यहाँ पर देख रहे हैं फ्री प्रेस जनरल, यह एक न्यूज़ एजेंसी थी।
उसके बाद देखिए यंग इंडिया एक साप्ताहिक पत्रिका थी जिसे महात्मा गांधी प्रकाशित करते थे। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये जो लीडर है और जो आंसर होगा इसका, लीडर समाचार पत्र के संपादक जो थे ये मदन मोहन मालवीय थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है कि 19वीं शताब्दी के धर्म एवं समाज सुधार आंदोलनों ने जनसंख्या के किस वर्ग को मुख्यतः आकर्षित किया था? तो फ्रेंड्स ये आकर्षित किया था बुद्धिजीवों को, नगरीय उच्च जातियों को और निर्धन सर्वसाधारण वर्ग को। तो इसका एक, दो और तीन सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। एक, दो और तीन, तो देखिए एक, दो, तीन ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है। इक्यासी नंबर प्रश्न है कि भारतीय पुनर्जागरण आंदोलन के पिता कौन थे? तो फ्रेंड्स ये माना जाता था राजा राम मोहन राय को। Option number D right answer इसका हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन आत्मीय सभा के संस्थापक थे? तो आत्मीय सभा की स्थापना 1815 में राजा राम मोहन राय के द्वारा की गई थी। Option number A right answer हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, और फ्रेंड्स ये जो आत्मीय सभा थी, देखिए इसमें क्या था, हिंदू धर्म में एकेश्वरवादी मत का प्रचार करने के लिए जो है राजा राम मोहन राय ने आत्मीय सभा की स्थापना 1815 ईस्वी में की थी और ये अपने युवा समर्थकों के सहयोग से आत्मीय सभा की इन्होंने स्थापना किया था। इस बात का भी ध्यान रखेंगे। तो राइट आंसर इसका जो है अभी बताया था मैंने, 1815 में किसने किया था? राजा राम मोहन राय ने किया था। उसके बाद देखिए ब्रह्म समाज की स्थापना, तो इन्होंने ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन राय ने 1828 में किया था। 1828 देखिए ऑप्शन में कहीं नहीं है, लेकिन नेक्स्ट क्वेश्चन में सेम वही प्रश्न पूछा गया है। देखिए ब्रह्म समाज की स्थापना यहाँ भी पूछा गया है, तो यहाँ पर 1828 ऑप्शन दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि सती को गैर कानूनी किसने घोषित किया? तो ये सती प्रथा था, इसको गैर कानूनी जो है घोषित किया लॉर्ड विलियम बेंटिक ने। ऑप्शन नंबर इसका जो है बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। और ये घोषित किया था लॉर्ड विलियम बेंटिक ने नियम 17 के द्वारा, ठीक है। नियम 17 भी पूछा जाएगा, नियम 17 के द्वारा सती प्रथा पर प्रतिबंध लगाया था इसने, क्लियर, राजा राम मोहन राय के सहयोग से अठारह में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि प्रार्थना समाज के संस्थापक, तो प्रार्थना समाज की स्थापना जो है अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में बम्बई में आचार्य केशव चंद्र सेन की प्रेरणा से आत्माराम पांडुरंग द्वारा, आत्माराम पांडुरंग के द्वारा की गई थी, ठीक है। महादेव गोविंद रानाडे इस संस्था से अठारह सौ उनहत्तर में जुड़े थे और इस संस्था का जो मुख्य उद्देश्य था वो जाति प्रथा का विरोध, स्त्री पुरुष की विवाह की आयु में वृद्धि, विधवा विवाह एवं स्त्री विवाह को प्रोत्साहन देना था। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आत्माराम पांडुरंग। देखिए उन्नीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में नव हिंदू यानी कि न्यू हिंदुज्म के सर्वश्रेष्ठ प्रतिनिधि कौन थे? तो ये प्रतिनिधि जो थे इनका नाम है कौन? तो Swami Vivekananda. Option number B right answer हो जाएगा स्वामी विवेकानंद, ठीक है। ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट है। अठारह में इन्होंने जो है रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी, ये भी आप ध्यान रखेंगे अठारह में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि इनमें से किसने अठारह सौ तिरानवे में शिकागो में आयोजित धर्म संसद में भाग लिया था? तो स्वामी विवेकानंद ने लिया था। स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना तो अभी मैंने बताया था अठारह में इन्होंने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। इनके बचपन का नाम क्या था? तो नरेंद्र नाथ दत्त था, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा कि दयानंद सरस्वती द्वारा स्थापित यह आर्य समाज है, 1875 ईस्वी में इन्होंने आर्य समाज की जो है स्थापना की थी बम्बई में। उसके बाद देखिए किसने 1873 में सत्यशोधक समाज की स्थापना की थी? तो सत्यशोधक समाज की स्थापना 1873 में किसने किया था? ज्योतिबा फूले ने किया था। उसके बाद देखिएगा फ्रेंड्स, और ये आ, हाँ, और फ्रेंड्स इन्होंने अपनी जो इनकी पुस्तक है गुलामगिरी, ध्यान रखेंगे ज्योतिबा फुले की एक पुस्तक है गुलामगिरी, ठीक है फ्रेंड्स। और अपने जो संगठन इन्होंने स्थापित किया था सत्यशोधक समाज, इसके द्वारा है पाखंडी ब्राह्मणों एवं उनके अवसरवादी धर्म ग्रंथों में से जो निम्न जातियों की रक्षा की आवश्यकता पर इन्होंने बल दिया था। सत्यशोधक समाज की स्थापना ज्योतिबा फुले अभी 1873 हम लोगों ने देखा है, ठीक है, तो याद रखेंगे। थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? तो देखिए फ्रेंड्स, थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना जो है एक रूसी महिला मैडम एच पी ब्लावत्स्की और अमेरिकन सैनिक अधिकारी कर्नल अल्काट ने किया था, ठीक है फ्रेंड्स, 1875 में न्यूयॉर्क में। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? यहाँ पर मैडम ब्लावत्स्की दिया गया है, कर्नल अल्काट भी थे, 1875 में न्यूयॉर्क में की गई थी, ठीक है। और देखिए फ्रेंड्स 1882 में, ध्यान रखेंगे 1882 में जो है मद्रास के पास अडयार नामक स्थान पर इस सोसाइटी का मुख्यालय स्थापित किया गया था, ठीक है, जो बाद में इसका अंतर्राष्ट्रीय कार्यालय बन गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, हमारा अगला प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष, तो ये महिला अध्यक्ष जो थी श्रीमती एनी बेसेंट थी, प्रथम पूछा गया है। वहीं अगर प्रथम भारतीय महिला पूछा जाता तो ये सरोजनी नायडू हो जाता, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, और ये एनी बेसेंट जो थी 1917 का जो कलकत्ता अधिवेशन था उसकी अध्यक्षता किया था, और सरोजनी नायडू ने 1925 के कानपुर अधिवेशन की अध्यक्षता किया था। देखिए भारत में नारी आंदोलन इनकी प्रेरणा से आरंभ हुआ था। फ्रेंड्स प्रश्न जो पूछा गया है कि नारी आंदोलन किनकी प्रेरणा से प्रारंभ हुआ था, तो यहाँ निश्चित रूप से जो है टाइपिंग में एरर हुआ है या फिर जो प्रश्न पूछा गया उसी समय एरर हो गया है। तो यहाँ रमाबाई रानाडे होना चाहिए था। रमाबाई रानाडे जो थी ये महादेव गोविंद रानाडे की पत्नी थी, ठीक है फ्रेंड्स, लेकिन यहाँ पद्माबाई रानाडे लिखा गया है। तो इस तरह से देखा जाए तो ज्योतिबा फुले जो थे, ज्योतिबा फुले भारत में नारी आंदोलन जो है इन्हीं की प्रेरणा से प्रारंभ हुआ था। ज्योतिबा फुले मानते थे कि महिलाएं एवं दलितों का उत्थान करके ही सामाजिक बुराइयों को दूर किया जा सकता है। तो इस तरह से देखा जाए तो ऑप्शन नंबर डी जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर ऑप्शन में रमाबाई रानाडे होता तो रमाबाई रानाडे ही करेक्ट आंसर होता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा 96 नंबर, 96 नंबर क्वेश्चन है कि प्रार्थना समाज, यंग इंडिया, लोकहितवादी, सत्यशोधक समाज, रहनुमा बाई मजदाम सभा के लिए निम्नलिखित जो है विकल्पों में से सही संयोजन पहचानिए।
तो राइट आंसर देखिए इसका मैं बता देता हूं आपको, राइट आंसर जो है इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। देखिए प्रार्थना समाज जो है ये आत्माराम पांडुरंग, उसके बाद देखिए यंग इंडिया मोहनदास करमचंद गांधी, लोकहितवादी गोपाल हरि, सत्यशोधक समाज ज्योतिबा फुले और ये रहनुमा बाई मजदेवासन सभा, ये जो था ये नौरोजी फुरदोजनी, ठीक है। Option number B right answer इसका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा, अगला प्रश्न है हमारा, अगला प्रश्न है कि नाई धोबी बंद सामाजिक बायकॉट का एक स्वरूप था जो 1919 में, तो फ्रेंड्स ये जो था वर्ष 1919 के अंतिम दिनों में किसानों का संगठित विद्रोह खुल करके सामने आया था, ठीक है। प्रतापगढ़ जिले की एक जागीर में नाई धोबी बंद सामाजिक बहिष्कार संगठन कार्रवाई की पहली घटना थी। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। आपको ऑप्शन दिख रहा होगा सभी, option number A right answer हो जाएगा। उसके बाद देखिए पंजाब भूमि हस्तांतरण अधिनियम कब पारित किया गया था? तो फ्रेंड्स ये जो है पारित कब किया गया था? तो ये पारित किया गया था 1900 में, ठीक है, ध्यान रखेंगे। पंजाब भूमि हस्तांतरण अधिनियम 1900 ईस्वी में पारित किया गया था, जिसके तहत जो है कृषकों की भूमि का गैर कृषकों के पास हस्तांतरित होना समाप्त हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि अवध के एका आंदोलन का उद्देश्य क्या था? तो फ्रेंड्स इसका उद्देश्य क्या था? तो इसका उद्देश्य जो था ये आपको बताना है। तो ये लगान का नगद में परिवर्तन, ठीक है, ऑप्शन नंबर इसका डी राइट आंसर हो जाएगा। हंड्रेड नंबर देखिए, स्वामी सहजानंद का संबंध था, तो स्वामी सहजानंद का संबंध जो था ये बिहार के किसान आंदोलन से था। Option number C right answer इसका हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन है कि स्वामी सहजानंद निम्नलिखित में से किससे संबंधित थे? तो स्वामी सहजानंद जो थे ये बिहार में किसान आंदोलन से संबंधित थे। किसानों के प्रति इनके समर्पित सेवाओं के कारण इन्हें किसान प्राण कहा जाने लगा था, ठीक है। तो right answer option number C हो जाएगा। उसके बाद 102 नंबर कि इनमें से कौन बिहार में किसान आंदोलन के साथ जुड़े थे? तो किसान आंदोलन के साथ जुड़े थे इसमें से राजेंद्र प्रसाद। राजेंद्र प्रसाद बिहार में किसान आंदोलन से जुड़े थे और वे सितंबर 1946 में, सितंबर 1946 में गठित अंतरिम सरकार में खाद्य एवं कृषि मंत्री थे। ये संविधान सभा के अध्यक्ष थे। संविधान लागू होने के बाद ये भारत के पहले राष्ट्रपति भी बने थे, option number A. Next question देखिए, सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति संबंधित है। सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति संबंधित है तो यह है वारेन हेस्टिंग्स थे। Option number A right answer इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से किसने बंगाल में द्वैत शासन प्रणाली यानी कि डुअल गवर्नमेंट को समाप्त कर दिया? तो फ्रेंड्स ये समाप्त किसने किया था? तो ये समाप्त किया था वारेन हेस्टिंग्स ने। Option number C right answer हो जाएगा, वारेन हेस्टिंग्स ने समाप्त किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला मराठा सरदार, तो ये पहला मराठा सरदार जो था फ्रेंड्स ये था पेशवा बाजीराव द्वितीय। Option number A right answer इसका हो जाएगा, पेशवा बाजीराव द्वितीय। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि महारानी विक्टोरिया को भारत की साम्राज्ञी नियुक्त किया गया।
महारानी विक्टोरिया को भारत की साम्राज्ञी जो है नियुक्त किया गया? तो देखिए ब्रिटिश संसद ने एक राज उपाधि अधिनियम पारित किया जिसमें जो है महारानी विक्टोरिया को कैसर हिंद की उपाधि से विभूषित किया गया। लॉर्ड लिटन ने 1877 को दिल्ली में एक वैभवशाली दरबार का आयोजन किया था और उस उपाधि की घोषणा इसी दरबार में की गई थी। ठीक है, तो राइट आंसर इसका जो है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा 1877 में, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। बम्बई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन की स्थापना किसने की थी? तो बम्बई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन की स्थापना 1885 में, ध्यान रखेंगे 1885 में फिरोज शाह मेहता, के टी तेलंग, बदरुद्दीन तैयब जी ने किया था। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा option number E, K T Telang, Firoz Shah Mehta, Badruddin Tyabji भी ऑप्शन में दिया गया है। इसका उद्देश्य लोगों में राजनीतिक विचारों का प्रचार प्रसार करना था। भारत संघ यानी कि इंडियन एसोसिएशन के संस्थापक कौन थे? तो देखिए 1876 में सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने आनंद मोहन बोस के सहयोग से इंडियन एसोसिएशन की स्थापना कोलकाता में की। ऑप्शन नंबर इसका जो है सुरेंद्रनाथ बनर्जी हो जाएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पूर्व सबसे प्रमुख संस्था कौन थी? तो इससे पहले जो संस्था थी इसका नाम है इंडियन एसोसिएशन ऑफ कोलकाता। ठीक है, इसी की स्थापना अठारह सौ छिहत्तर में सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने आनंद मोहन बोस की, आनंद मोहन बोस के सहयोग से किया था। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सुरेंद्रनाथ बनर्जी को किस वर्ष भारतीय सिविल सर्विसेज से हटाया गया था? देखिए फ्रेंड्स, सुरेंद्रनाथ बनर्जी दूसरे भारतीय थे जिन्हें आईसीएस परीक्षा उत्तीर्ण की थी। इनकी नियुक्ति जो है सिलहट जो कि बांग्लादेश में है असिस्टेंट मजिस्ट्रेट के पद पर हुई थी। यहीं पर मामूली भूल की वजह से 1874 में इन्हें पद से हटा दिया गया था। 1874 option number A. Next question देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है कि राजनीतिक सुधारों को लेकर के विरोध करने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो ये भारतीय थे Raja Ram Mohan Roy. Option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि मद्रास महाजन सभा की स्थापना की गई थी। तो फ्रेंड्स ये जो स्थापना की गई थी अठारह सौ चौरासी में बी राघवाचारी, जी सुब्रमण्यम तथा पी आनंद चार्लू के द्वारा की गई थी। ठीक है, कब की गई थी? तो ये अठारह सौ चौरासी में। देखिए अठारह सौ चौरासी ऑप्शन में नहीं है, ऑप्शन नंबर ई जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन में कितने प्रतिनिधियों ने भाग लिया था? तो पहला अधिवेशन बम्बई में हुआ था और इसमें टोटल जो है बहत्तर प्रतिनिधियों ने हिस्सा लिया था। Option number C right answer हो जाएगा। क्लियर। डब्ल्यू सी बनर्जी इस अधिवेशन के अध्यक्ष थे और इसके प्रथम महासचिव कौन थे? तो स्वयं ए ओ ह्यूम थे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, अगला क्वेश्चन देखिए कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की गई थी तो अठारह सौ पचासी में की गई थी ए ओ ह्यूम के द्वारा। Option number C right answer हो जाएगा। 115 नंबर देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसने की थी? तो ए ओ ह्यूम ने की थी। उसके बाद देखिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक ए ओ ह्यूम थे। Option number B. Next question देख लीजिएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? तो ये जो थे फ्रेंड्स एलन ऑक्टोवियन ह्यूम, ये कौन थे? तो राइट आंसर जो है इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एक असैनिक सेवक थे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा।
कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो पहला अधिवेशन मुंबई में हुआ था। Option number C right answer हो जाएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दूसरे अधिवेशन की अध्यक्षता दादा भाई नौरोजी ने किया था और ये 1886 में हुआ था कोलकाता में। ध्यान रहेगा आपको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि महात्मा गांधी ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? फ्रेंड्स इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है। टोटल तीन सौ सत्तावन क्वेश्चन है और तीन पार्ट में हम लोग कवर कर रहा है। आज पहला पार्ट था 120 का हम लोगों ने कवर किया है प्रश्नों को, बाकी शेष जो क्वेश्चन है इनको दो पार्ट में हम लोग कवर कर लेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए।